तो हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। यह है होंडा की Shine 125 और आज मैं इस बाइक का आपको EMI का डिटेल बताने वाला हूँ। अगर आप 2024 में इस बाइक को परचेस करना चाहते हो तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। तो अगर आप इस बाइक को बीस हज़ार, तीस हज़ार या फिर चालीस हज़ार तक की Down Payment करके लेना चाहते हो तो पर मंथ की आपकी EMI क्या आएगी, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने पड़ेंगे या फिर कौन कौन से पेपर आपको शोरूम की तरफ से दिए जाएंगे, वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। जब इस गाड़ी को लेने के लिए आप शोरूम के अंदर जाओगे तो वहाँ से आपको बिल दिया जाएगा, पॉल्यूशन पेपर मिलेगा, टेम्परेरी आरसी दी जाएगी और एक आपको इंश्योरेंस दिया जाएगा। इसके अंदर फाइव ईयर इंजन वारंटी मिलेगी, फाइव ईयर का इंश्योरेंस और कुछ सर्विस आपको फ्री दी जाएगी। अब बात करते हैं इस गाड़ी के Down Payment. तो अगर आप इस बाइक को लेते हो बीस हज़ार की Down Payment करके और Finance करवाना चाहते हो बारह महीने के लिए, तो पर मंथ की आपकी जो EMI आएगी वो होगी छः हज़ार नौ सौ सैंतीस रुपये, जो कि हर महीने आपको पे करनी पड़ेगी। अगर आप अट्ठारह महीने के लिए Finance करवाते हो इस बाइक को बीस हज़ार की Down Payment दे के, तो चार हज़ार सात सौ पैंतीस रुपये की आपकी EMI बन जाएगी, जो कि पर मंथ की बनेगी। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए अगर आप Finance करवाते हो इस बाइक को तो तीन हज़ार छः सौ छत्तीस रुपये की आपकी EMI बन जाती है पर मंथ की। अगर आप तीस हज़ार की Down Payment करते हो इस बाइक को लेने के लिए और Finance करवाते हो बारह महीने के लिए, तो छः हज़ार उनसठ सिक्स थाउजेंड फिफ्टी नाइन रुपीज़ की आपकी EMI बनेगी पर मंथ की। अठारह महीने के लिए आप Finance करवाओगे इस बाइक को तो चार हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये की आपकी EMI बन जाती है पर मंथ की। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए अगर आप Finance करवाओगे इस बाइक को तीस हज़ार की Down Payment दे के, तो तीन हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये की आपकी EMI बन जाती है पर मंथ की। जितना ज़्यादा आप Down Payment करते चले जाओगे, पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, जितना ज़्यादा आप Down Payment करोगे इस बाइक को लेने के लिए या फिर किसी भी बाइक को लेने के लिए, तो आपकी जो EMI है वो कम होती चली जाएगी, आपका जो बजट है, बैलेंस है, वो भी बना रहेगा। तो अगर आप चालीस हज़ार की Down Payment करते हो इस बाइक को लेने के लिए और Finance करवाते हो बारह महीने के लिए, तो पाँच हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये की आपकी EMI आ जाएगी पर मंथ, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी। अठारह महीने के लिए Finance करवाओगे चालीस हज़ार की Down Payment देके, तो तीन हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये की आपकी EMI बन जाएगी पर मंथ की। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए Finance करवाओगे इस बाइक को चालीस हज़ार की Down Payment देके, तो दो हज़ार सात सौ सोलह रुपये आपको पे करने पड़ेंगे, जो कि हर मंथ आपकी EMI जो बनेगी। अब ये तो होगी बात इसकी EMI और Down Payment की। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए जब बाइक आप Finance पे लेने के लिए जाओगे। तो तीन डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक से जुड़ी कोई भी डिटेल। तीन चीज़ें होती है उसमें, चेकबुक, पासबुक और एटीएम कार्ड। अगर आप पासबुक दिखाते हो तो छः महीने का बैंक स्टेटमेंट मांगा जाएगा, छः महीने का नहीं है तो तीन महीने का कंपलसरी है, वो आपसे मांगा ही जाएगा। एटीएम कार्ड सबसे बेस्ट है। एटीएम कार्ड ऐड करवाने के बाद आपकी ट्रांजैक्शन जो है वो ऑनलाइन हो जाएगी। जो भी आपकी EMI होगी वो हर महीने सीधा आपके अकाउंट से कटती चली जाएगी। बस आपको ध्यान रखना है, जो भी आपको डेट मिले EMI की, उसे दो दिन पहले आपको अकाउंट में पैसा चेक करना है, नहीं है तो फिर डालना है। एक दिन भी मिस कर जाओगे तो पाँच सौ से छः सौ रुपये तक की आपकी पेनल्टी भी लग सकती है। तो इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। तो गाड़ी की EMI, down payment, documents और पेपर सबके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। फिर भी कुछ मिस रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप वो मुझसे पूछ सकते हो, उसका रिप्लाई मैं आपको हंड्रेड परसेंट देने वाला हूँ।
गाड़ी की डिटेल आपको कैसे लगी, अच्छी लगी हो तो शेयर करना, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइस लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।